दोस्तों अड़ोबाचल मैं आप सभी अब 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 अगत करता हूँ दोस्तों कि आपने Android Phone के Nintendo Stories से बहुत जादा परिशान है यानि आपका Nintendo Stories बेफुजूल का फूल हो जाती है कुछ भी बड़ा फाइल को डॉनलोड नहीं करते हैं फिर भी आपके Mobile के Nintendo Stories फूल हो जाती है और आप इससे परिशान है तो ये वीडियो ज़रूर देखेगा क्योंकि मैं आपको वीडियो के अंदर एक ऐसा फोल्डर के बारे बताऊंगा अगर दोस्तों ये फोल्डर अपने Mobile से डिलेट कर देते हैं तो आपका Mobile के Nintendo Stories मरते दम तक प्रॉब्लम नहीं होगा ना आपके Nintendo Stories बार बार फूल होगा सिर्फ पर सिर्फ ये फोल्डर को डिलेट करने के बाद है और दोस्तों आप सोचते होंगे कि भाई ऐसी कौन सी फोल्डर है और ये कहां पर मिलेगा और कैसे डिलेट करना है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा मैं आपको पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा कि वो फोल्डर आपको कहां पर मिलेगा और कैसे डिलेट करना है और कैसे अपने Mobile के Nintendo Stories को problem solve कर सकते हैं वो भी मरते दम तक तो आपको ये वीडियो बिलकुल ध्यान से देखना चीए मैं तो कहता इस वीडियो को ज़रूर देखना अगर आपको Mobile के अंदर Nintendo Stories का problem है तो तो दोस्तों चले मैं आपको बता देता वो फोल्डर के बारे में कि कहां पे मिलेगा मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट मेरा नामे सितारे और आप देखने होगा तोगा YouTube चैनल तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा स्मार्टफोन है और चले मैं आपको बता देता वो कौन सी फोल्डर है जिससे कि आप ये फोल्डर को डिलेट कर देते हैं तो आपकी मोबाल के स्टोरेज मरते दम तक ना कभी प्रॉब्लम होगा ना आपके स्टोरेज कभी फूल होगा तो दोस्तों चले मैं आपको बता देता हूँ लेकिन सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कि यहाँ पर देख रहे हैं कि दोस्तों कि मेरे मोबाल के अंदर इस्टेंडल स्टोरेज फूल हो चुका और यहाँ पर बता रहा है स्टोरेज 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 इस्पेस रणिंग आट तो इसी का प्रॉब्लम में सॉल्व करने वाला हूँ बीना कुछ डिलेट किये वे सिरी पर सिरी यह फोल्डर को डिलेट कर देते हैं तो आपके मोबाल के इंटेंडल स्टोरेज प्रॉब्लम सॉल्व हो जागा और मरते दम तक फूल नहीं होगा अगर दोस्तों यह इस तरह से underground आता है आपको फूल बताता है और जैसे फूल बताएगा और यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर जाएगे और को भी application को इस्टोड करने जाएगे तो आपको यहाँ पर बताएगा running space out यानि आपके storage फूल हो चुका अगर आप इस application को install करनाац चाहते हैं तो को application को या विडियो को delete करें तभी आप ये application को install करोआंगे, otherwise नहीं कर पाएंगे तो दोस्तो अगर जानना चाहते हैं कि कौन सी आपको folder है और इसे कैसे delete कर पाएंगे तो अगर दोस्तों जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक करके सपोर्ट करना होगा और यहाँ पर चैनल को कली जगा सबस्क्राइब और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा इस बटन को किलिक करने के बाद आपके मोबाल के अंदर जितनी भी फाल्तू फोल्डर होगा जितनी भी आपको बखबास फोल्डर होगा और वो फोल्डर आपको 10GB, 15GB या 16GB या 1GB, 2GB इस टूरिज को आपको लेता रहता है और आपको पता भी नीचे लेगा लेकिन आपकी मोबाल के इंटेंडर इस टूरिज फूल करके रखेगा तो यहाँ पे जैसे ही इस अप्लिकेशन को मैंने बटन पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे running space यहाँ पे हट चुका और जैसे यहाँ पे देखने पूरा का पूरा complete होनी के बाद यहाँ पे yes हो गया और मेरा यहाँ पे जो notification था running space वो भी यहाँ पे हट चुका तो यह मुझे काफी कमाल की लगा application जिससे कि आप यह folder को delete कर देते हैं तो आपकी mobile के intended storage है मरते दम तक ना full होगा ना कभी problem होगा तो इस बात का ज़रूर ध्यान रही है और इस application को ज़रूर एक बाश टॉल कीज़ेगा मुझे उमेद है कि यह application आप हमेशा रखेंगे अपने mobile के अंदर तो दोस्तो बस यही ताप सभी को बाताना था यही problem के बारे में अगर दोस्तो यह वीडियो आपको थोड़ी सी भी helpful लगाना तो नीचे comment करें कि कैसी लेगी आपको वीडियो और यह वीडियो का भी तक share नहीं कि तो share कर सकते हैं वर्टसप ग्रूप के अंदर फेस्बूप ग्रूप के अज़न ताकि आपके फ्रेंड को भी पता चले और हमारे चैनल को पहली बात देकरें तो सब्सक्राब भी करजिए साथ में घंटी को दमाना बिलकुल नहों ले तब तक के लिए भी ध्यान एक दोस्तो टेक के रान गुडबार